नमस्कार बच्चों, मादमिक शिक्षा परिशत उत्तरपदेश के e-learning प्रोग्राम के अंतरगर्द, आज मैं डॉक्टर वेनू राय प्रवक्ता राजकी इंटर कॉलेज बड़ोदा हिंदवान हापुड से आज आपको भूगोल विशे में प्राकरतिक वनस्वती पार्ट को समझाने की कोशिश करेंगे, आए पार्ट को शुरू करने से पहले ये समझते हैं कि पार्ट को पढ़ने का हमारा क्या उद्देश्य है, पहला प्राकरतिक मनस्वती की परिभाशा जान सकेंगे, भारत में पाये जाने वाले विबिन प्रकार के वनों के बारे में जानेंग और ये एक दूसरे से किस प्रकार भिन है ये भी समझने की कोशिश करेंगे भारत में विभिन प्रकार के वनों के का जो वित्रण है उसको आप मांचित्र पर कर सकेंगे साथी साथ वन संग्रक्षन, वन नीती और सामाजिक वानकी के बारे में जानेंगे संग्रक्षण हेतु जीवमंडल निचे वह भारत में वित्यमान विभिन जीवमंडल निचियों के बारे में भी जाने के तो आईए पार्ट की शुरुवात करते हैं सबसे पहले ये जानने की पोशिश करते हैं कि प्राकरतिक पनस्पती आखिर किसे कहते हैं तो प्राकरतिक पनस्पती से अभिप्राय पोधा समू से है जो लंबे समय तक बिना किसी बाहरी हस्तशेव के उपता है और इसकी विभिन प्रजातियां वहां पाई जाने वाली मित्ती और जलवायू परिस्तितियों में यठा संभव स्वयम को धाल लेंगी है वनों के प्रकार प्रमुक मनस्पती प्रकार तथा जलवायू परिस्तिती के आधार पर वनों को हम इन प्रकारों में बाढ़ सकते हैं ये गुल पाँच प्रकार हैं उश्यनकटिबन्दिय सदा बहार एवं अड़ सदा बहार बन जिन को हम Tropical Evergreen या Semis Evergreen क्याते हैं दूसरा उश्यनकटिबन्दिय सपानपथि यानि Tropical Desidious Forest तीसरा उश्यनकटिबन्दिय सबुआर जिसे माउंटेन वन कहा जाता है और सबसे आखरी में वेलांचली वा अनूप बन जिसे हम अंग्रेजी में लिटोरल वा स्वैम फोरेस्ट कहते हैं आईए सबसे पहले उशने कटी बनती है सदाबाहार एवं अर्थ सदाबाहार वनों की विशेशताओं को समझते हैं यह कैसे प्रदेशों में पाया जाते हैं? उस्दवा आद्रब्रदेशों में 200-100 से अधिक वर्शा और यहां पर तापमाग 22डिर से अधिक पाया जाता है सात यह बन सघंट और पत्तो वाले होते हैं और वर्ष भर हरे होते हैं और ऐसा क्यों होता है क्योंकि इन पेडों में जो पत्ते छड़ने का समय या फलोपूर लगने का समय जो है वो अलग लग होता है इसलिए यहां पर वर्श भर यह जो पेड़ होते हैं यह अगर वित्रण देखें भारत में तो पश्चिमि काट की पश्चिमि ढाल और जो मुख्य प्रिक्ष प्रजातियां यहां पर मिलती है वो है रोजवुड महोगनी एनी और अर्द सदाबहार वाले भागों में पाए जाते हैं और यह वन सदाबहार और आत्र बढ़बाती वनों के मिश्वित रूप है एक मिस्ट फॉर्म में है और इनमें पाए जाने वाले जो मुख्य प्रजातियां है वो है साइडर, भोलब और कैड इसके बाद आए एक बार इसका वित्रण समझने की कोशिश करते हैं जैसा कि आपने मैक में देखा यह डाल ग्रीन कलर जो काड़े हरे रंका है यह आपका ट्रॉपिकल एवर्क्रीम फॉरेस्ट या जिसक पाई बनते हैं नेक्स है उश्नकटिबंदी पर्णपाती वन भारत में यह वन बहुतायत पाये जाते हैं इन्हें हम मांसुनी वन के नाम से भी जानते हैं यहां पर वर्षा सत्तर से दो सेंटीमिटर तक होती है और जन उपलतता के आधार पर हम इन वनों को दो भागों मे बाटते हैं जो है आधर पर्णपाति और शुष्ट पर्णपाती आजए अब इन वनों का एक distribution देखते हैं जो यह लाइट ग्रीन कलर है यहां पर यह जो distribution है पूरा इन पूरे इलापों में आपको यह पर्णपाती वन अब यह जो पर्णपाती वन के दो प्रकार जो अभ वही शुष्क पर्णपाती में 70-100 cm तक वित्रण की अभी बात करें तो आधर पर्णपाती वन उत्तरपूर्वराज्य, हिमाले के गिरिपज, पश्चिमिक घाट के पूर्वी ढाल और ओडिसा जैसा कि अभी आपने मांचित्र में देखा था वही शुष्क पर्णपाती प्रायदीप में अधिक वर्षावाले भाग और उत्तरपदेश वर विहार में पाये जाते हैं मुख्य पेडों की अगर बात करें तो इन में सागवान, साग, शीशम, मववा, आवला, सेमल, कुसुम बर चंदन पाये जाते हैं और शुष्क पर्णपाती वनों में मुख्यतर, तेंदू, पलाश, अमलतास, बेल, खेर और ओक्सल बूर पाये जाता है अब हम बात करते हैं अपने जो अगला प्रकार है वनों का उश्न कटिबंदी है कांटेदारवन जैसा आपको नाम से ही पता चल रहा है कांटेदारवन यहाँ पर वर्षा 50 सेंटीमीटर से कम होती है और अधिकतर घास एवं जाडिया मिलनी है पौधे लगबग पूरे वर्ष पंड रहीत रहते हैं और जाडियों जैसे लगपे हैं तो यहाँ पर मुखे प्रजातिया कौन-कौन सी मिल रही हैं बगूर पेर खजूर नीम खेजडी और पलाश और जो छेत्र हैं इन वनों के वो हैं दक्षिन पश्चिम बंगाल, दक्षिन पश्चिम पंजाब, हर्याणा, राजस्थान, गुजराद, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश के अर्धशुष्ट शेत्र इनका वित्रण यदि आप देखना चाहें, मैप में, तो ये जो भाग हैं, जो पीले रंग से दिखाए गए हैं आपको, ये यहाँ पर आपको थॉर्म कॉरेस्ट या काटिदार बन प्राथ होते हैं आएए आप बात करते हैं परवती वनों की, इन वनों को दो भागों में बाटा जा सकता है, उत्तरी परवती वन और दक्षणी परवती वन और इरे अंगईजी में हम बांटें पॉरेस्ट कहते हैं पहले समझते हैं उत्तरी परवती वनों को, हिमाले के गिरिपत पर परवती वन पाये जाते हैं और जो इनकी विशेष्टाएं या इनमें जो पेड़ों के प्रकार मिलते हैं वो हाइट के एकॉडिंग यानि जो इनकी उचाई है उसके एकॉडिंग अनुसार अलग अलग प्राप्त होते हैं तो आए समझते हैं 1000 से 2000 मीटर की उचाई पर आपको आत्र शितोष्ण कटी बंदिये बन मिलते हैं वही 1500 से 1750 मीटर की उचाई पर व्यपारिक मात्ववाले बन जैसे चीड के बन प्राप्त होते हैं 2225 मीटर से 3048 मीटर की उचाई पर ब्लू पाइन और स्कूरूस मिलते हैं और 3000 से 4000 मीटर की उचाई पर सिल्वर, फर, जूनिपर, पाइन, बर्च इस तरह के पेड मिलते हैं इसके साथ-साथ देवदार, चिलान और वालन के व्रिक्ष भी इस प्रकार के वनों में दिखाई पड़ते हैं अब बात करते हैं दक्षणी परवतियवरों की प्राइदीप के तीन भागों यानि की पश्चिमी घाट, विंद्यांचल और नीर्गिली की श्रिंखलाओं में ये वन अधिक्तर पाए जाते हैं इसके साथ साथ जो उचाई वाले छेतरों में शितोष नकड़िबंदिये वनसपत्ति मिलती है और वहीं इसमें जो नीचले छेतर हैं इसमें आपको उपोष नकड़िबंदिये wonderful दिखाई देते हैं कुछ राच्चे जिसमें इन प्रकार के बन दिखाई पड़ते हैं वो है केरल, तमिलाडू और करनाटक के कुछ छेत्रू इसके साथ साथ नीलगिरी, अन्नामलाई और पालिनी पहाडियों पर पाए जाने वाले जो सितोष्न कटिवन्तिय बन है उनको एक अलब टर्म किया ग इसके साथ साथ इन सभी छेत्रों के साथ साथ सबुड़ा और जो मैकॉल की श्रेणिया है उनमें भी दक्षन परवतियवन दिखाई पड़ते हैं यह परवतियवनों का वित्रण है आप अगर इस मैप में देखना चाहें तो माउंटन फॉरस जो है वो यहां पर हिमाले के चेत्र और यहां नौर्थीस्ट में आपको इन चेत्रों में दिखाई पड़ते हैं परवतियवन उसके बादम जो आखरी प्रकार है वनों का उसकी बात करेंगे वेलांचली वा अनूपन जिसको हम लिटोरल स्वैम फॉरस्ट बोलते हैं भारत में विबिता प्रकार की पाए जाते हैं ओडिसा में चिलका और भरतपूर में केवला देव राश्ट्री पार्क अंतर राश्ट्री महत्व की आद्र भूमियों के अदिवेशन के अंतरगत रक्षित जल पुकुट आवास हैं यह आपको याद रखना है और भारत में जो वेट लैंड जो आद्र भ अन्य आद्र भूमी इनके केवल आपको नाम जानने हैं उसके बाद राजस्थान गुजरात कच की खारे जलवाली जो भूमी है यह वी वेट लैंड है गुजरात राजस्थान से पूर्व और मत्यप्रदेश की ताजा जलवाली जीले व जलाश है इसके साथ भारत के पू कच्छ एवं अनूग छेत्र कश्मीन और लदाग की परवतिय जीले और नदिया और अंडमान और नीकोबार द्रीव समू के ड्रीव चापों के मैंग्रो वन और दूसरे आग छेत्र यह मानचित्र आपको भारत की जो आग्र भूनी है जो वेट लाइन साइड साइड से य चेत्रों पर मैंग्रो वन उपते हैं 6.70 किलोमेटर में यह फैले हुए हैं जो विश्यु का लगवग साथ प्रतिशत भाग कवर करते हैं अंडमान और नीकोबार द्रीव समू पश्चिम मंगाल के सुन्दवन डेल्टा में यह मैंग्रो वन सबसे जादा विक्सित हैं इस इसका एक डिस्ट्रिबूशन है भारत में कहां का पर आपको मैंगरो वन दिखते हैं गुझ्रात में गोवा में सुन्दरवन मैंगरो पश्चिम मंगाल महानदी कृष्णा कावेरी डेल्टा जो छेत्र हैं इन सब में आपको मैंगरो वन दिखाई दे रहे हैं यह एक आत्मत अध्यन के लिए है कि जितने भी प्रकार के वन हैं वो कहां कहां पर भारत में पाए जा रहे हैं अब हम बात करते हैं भारत में वन आवरण की फॉरेस्ट कवरेज की तो राजस्व विभाग के अनुसार 23.28 प्रतिशक पर वन आवरण मौझूद है वन छेत्र में वास जबकि वन आवरण प्राकरतिक वनस्पति का जुर्मूट है और वहां पक वास्तविक रूप में वो जो एरिया है वो वनों से धका हुआ है वन चेत्र राज्यों के राजस्व विभाग से प्राप्त होता है जबकि वन आवरण की पहचान आपको वायू चित्रों और उप दोनों प्रतिशत भाग पर सगन वन है और 8.75 प्रतिशत पर विभरत वन पाये जाते हैं यह आगणे है बचों जो आपको याद रटने हैं आप बात करते हैं राजिवार या छेत्रवार वन चेत्रों की कैसे कैसे भारत में यह डिफरेंट है लक्षदीव वन चेत्र शून है जबकि अंडमान नीकोबार में 86.93 प्रतिशत तक वनावरण देखा जाता है 10 प्रतिशत से कम कम चेत्र वाले जो राज्य हैं वो हैं उत्तर और उत्तर पश्चिम भाग में स्तित हैं जादा तर और यह राजिय राजिस्थान गुजराद पंजाब हर्याणा और दिली के इसाशित प्रतिशत में तमिलाडू और पश्चिम बंगाल और 20-30 प्रतिशत में प्राइटीपी भारत में दादर और नगरहवेली तमिलाडू और बोवा को छोड़ गर शिष सभी राजिय वहीं 30 प्रतिशत से अधिक में उत्तर पूर्वी राजिय यह आपने जब मैप म 21,5% से अंडमान निकोबार में 84.01% 84.01% तक वास्थिविक बनावरण है वहीं 15 राजियों में पुल भूमी के 33% से अधिक भाग पर 1 है वास्त्रिक वनावरण के अधीन छेत्र के आधार पर हमने राजियों को चार भावों में विभाजित किया है पहला अधिक 1 सकेंद्रण वाले राजी जहां पर 1 आवरण 40 प्रतिशत से अधिक है मध्यम 1 सकेंद्रण वाले प्रतेश जहां पर 1 आवरण 20 से 40 प्रतिशत है कम 1 सकेंद्रण वाले प्रतेश वहां पर 1 आवरण 10 से 20 प्रतिशत है और अतिकम वन सकेंद्रण वाले प्रदेश जो है उनमें जो वन आवरण का प्रतिशत है वो दस से भी कम आप बात करते हैं वन संद्रक्षण की वन संद्रक्षण नीती 1952 में लागू की गई जिसे 1988 में फिर संशोतित किया गया इस नीती के अनुसार सरकार सतक खोशनी वन प्रवंदन पर बल देगी और इसके साथ साथ वन संसाधन का संद्रक्षण वाविकास की भी बात की गई और इसमें जो सबसे जरूरी शीष थी वो ये थी कि स्थानिय लोगों की आवशक्ताओं को पूरा किया जाएगा और इसके साथ साथ वन संग्रक्षण की बात कही देगी इसी परिपेख्षी में आगे फिर गौर्रमेंट ने वन नीती बनाई प्रबंदन पर बल देती है जिससे एक और वन संग्रक्षण का विकास किया जाएगा और दूसरी और वनों से स्थानी आवशक्ता की भी पूर्ती की जाएगी जो हमने अभी कहा था कि लोगों की स्थानी आवशक्ताओं को भी ध्यान में रखते हुए हमें वन संग्रक्ष करना है देश में 33 प्रतिशत भाग पर वन लगाना जो वर्तमान राष्टी स्थ से 6 प्रतिशत अधिक है पर्यावरण असंतुलन समात्त करने के लिए वन लगाने पर बल देना इसके साथ साथ देश की प्राकृतिक धरोहर जै विविदता तथा आनुमांचिक पूल का मिल करना और जो आखरे उदेश था हुआ था सामाजिक बानी की कारक्रम चलाना जिससे उसर भूमी का उप्योग वनों को बानी के लिए किया जा सके बच्चों अभी हम समझेंगे कि सामाजिक बानी की टर्म से क्या मुद्दग है आईएर समझते हैं सामाजिक बानी की का क्या आर्थ है पर्यावरण सामाजिक व ग्रामीड विकास में मदद के उदेश से वनों का प्रबंध और सुरक्षा और इसके साथ साथ उसर भूमी पर जो वन रोपन है उसे हम कहते हैं सामाजिक बानी की राश्री पिशी आयोग 1976-1989 ने सामाजिक वानिकी को तीन वर्गों में बाटा शेहरी वानिकी, ग्रामीड वानिकी और फार्म वानिकी शेहरी वानिकी से क्या तात पर है जब आप शेहरों के एर्दगेर्द जो निजी और सारजनिक भूमी है उस पर जब आप ब्रिक्ष लगा रहे हो तो इसे हमने टर्म दिया सामाजिक वानिकी का वहीं ग्रामीड वानिकी को दो भागों में बाटा गया क्रिशी वानिकी और समुदाय वानिकी तो क्रिशी वानिकी में क्रिशी योग्यों और बंजर दोनों प्रकार की भूमी पर पेड और फसल एक साथ लगाने को प्रमोट किया गया कि आप पेड भी लगाई है और फसल प्रभी उगाई है एक साथ वहीं समुधाय वानिकी में सालजनिक भूमी जैसे गाउं चरागा मंदिर भूमी या जो विद्याले की भूमी है या सड़क के दोनों और पेड लगाना इसे सामुधाय वानिकी का नाम दिया गया वहीं फार्व वानिकी से तातपरिय ऐसे और इस उद्देश की पूर्ती के लिए वन विभाग जगे जगे निशलक पेड़ों का भी वित्रण करता है अब इसी तंदर में आगे बात करेंगे वन्य प्राणियों की जिसको हम कहते हैं वाइड लाइफ तो विश्व के ग्यात पौदों और प्राणियों की किस्मों में स चार से पांच प्रतिशत किसमे जो है वो भारत में है परंतु भारत में धीरे-धीरे जो यह वाइड लाइफ या बन्य प्राणि थे इनकी संख्या घटने लगी और इनकी संख्या कम होने के कारण गया है बड़े ही वैसे कारण है कि जैसे जैसे आप और योगिक और तक्न सपाई होने लगी फैक्ट्रीओं को स्ठापित करने के लिए इसके सथ साथ खेती बस्ती सड़क ख़ाई जलाश्य बनाने के लिए भी बनों को काता जाने लगा फिर चारे के लिए इंधन दीरे दीरे क्या किया इन वन्य प्राणियों को मारना शुरू कर दिया और इसके साथ साथ चरागा की खोज में भी जो फॉरस्थ थे वो कटते गए और इन वन्य प्राणियों के जो घर थे वो नश्ट होते गए और जो आखरी कारण है वो है एक natural disaster जिसको हम कहते हैं जंगल म आग लगने से जब जंगलों का विनाश हो जाता है तो जाहिशती बात है कि जो यह वन्य प्राणी है इनके घरों को इनके habitat को नुकसान पहुँचता है तो अब वन्य प्राणियों के बचाव के लिए भी सरकार ने फिर कुछ कदम उठाए तो वन्य प्राणि अधिनियम 1972 में पास हुआ और इसके उठेश थे कि इस अधिनियम के तहट अनुसूची में सूची बच संकटापन प्रधातियों को सुरक्षा प्रधान करना और दूसरा उठेश नेशनल पार्ट पशु विहार जैसे संग्रक्षित छेत्रों को कानूनी सायता प्रधान करना इस अधिनियम को 1991 में फिर संशोधित किया गया और इसमें कठोर सजा का प्रधान किया गया और इसके साथ साथ यह कहा गया कि जो पेड या पौधे या जो वन्यप्रजातियां संकटापन हैं उनका संग्रक्षण तै किया जाना चाहिए आगणों की बात करें तो देश में वर्तमान में 103 नैशनल पार्ट और 535 वन्यप्राणी अभैवन है प्रोजेक्ट ताइगर 1973 और प्रोजेक्ट ताइगर एलिफेंट 1992 इसी वन्यप्राणी संग्रक्षण के तर दो प्रोजेक्ट्स हैं जिसके बारे में हम आगे जानेंगे प्रोजेक्ट टाइगर 1973 और प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में शुरू किया गया था इसमें प्रोजेक्ट टाइगर में बागों की संक्या का स्तर बढ़ाया गया शुरू में 9 बाग निचियों में 16,349 वर्ग किलो मेटर का एरिया था जो बाग में बढ़कर चवाली स्क्रोड बाग निचियों में लगभग बढ़कर 36,988.28 वर्ग किलोमेटर तक पहुँच गया और इस प्रोजेक्ट की जो पहुँच थी वह 17 राजियों तक जा चुगी थी 2006 में बागों की संख्या 1411 से बढ़कर 2010 में 1706 हो गई जो अन्य परियोजना वन्य प्राणी संग्रक्षन से रिलेटेड चलाई गई वो थी मगरमच प्रजनन परियोजना हंगुल वा हिमालय कस्तूरी परियोजना आईए जानते हैं अब जीव मंडल निचे या बाइस फियर रिसर्फ किसे कहा जाता है ऐसे आरक्षिक छेत्र जो विशेश प्रकार के भौमिक और तड़िय पार्स्तित की तंत्र हैं जिने युनेसको के मानव और जीव मंडल प्रोग्राम के अंतरगर माननेता प्राप्त ह इन जीव मंडल निचेओं के कुछ उद्देश हैं जो हम अभी समझेंगे भारत में 18 जीव मंडल निचे हैं जिनमें से 10 युनेसको द्वारा जीव मंडल निचे विश्व नेटवर्क पर माननेता प्राप्त हैं अब अगर जीव मंडल निचेओं के उद्देशों की बात करें तो तीन उद्देश हैं संग्रक्षण, विकास और विवस्था संग्रक्षण जै विवित्ता और परिस्थित की तंत्रों के संग्रक्षण से ताथ परे हैं वहीं विकास की बात करें तो पर्यावरण और विकास का मेल जोल करना ही development कहला रहा है और विवस्था की बात करें तो अनुसक्दान और देखरेंग के लिए जो एक अंतरराष्टी नेट्वर्प तयार किया जाता है ये विवस्था के अंतरगत आता है भारत में यदि जीव मंडर हिचयों के वितरण की बात करें तो ये मैप आपको जो different biosphere reserves हैं ये दर्शाता है जैसे नंदा देवी नीलगिरी कुछ एक इसकी पूरी सूची आपकी किताब में दी गई है इसके साथ-साथ आपको थोड़ा सा वितरण भी जानना चाहिए कि कहां पर आपको मिलते हैं मुक्यतर नंदा देवी पंचमणी कच नीलगिरी गल्फ ऑफ मननार अगस्त मलेग और कंचन जंगा ये मुक्य बाइस फेर रिजर्ब्स हैं ये पूरी सूची है जो आपकी किताब में दी गई है पूरी अठारा जीव मंडल लिचियों की सूची है जो आपकी किताब में है इसके नाम आपको जानना जरूरी है अब जो चार मुक्य जीव मंडल लिचे जिनका आपकी किताब में डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है इसको समझ लेते हैं नीलगिरी जीव मंडल लिचे यह आरेश्टी चेत्र 1986 में स्थापित किया गया था और यह साथ नीलगिरी पठार साइलेंड पैली और सिद्धानी की पहाड़ियां भी इसमें शामिल है इसका जो टोटल एरिया है वह है 5520 वर्ग किलुमिटर इसके साथ जो दूसरा है वह है नंदा देवी जीव मंडल नीचे जिसका लोकेशन उत्राखंड में है और जो मुक्य जि अधियां वह हैं हिम तेदुआ काला भालू भूरा भालू कस्तूरी में हिम मुर्गा बाज और काला बाज इत्यारी जो तीसरा जीव मंडल नीचे है वह सुन्दर्वन जीव मंडल नीचे यह पश्चिप पंगाल में गंगा नदी के दलदी डेल्टा पस्तित है और इस बा साथ यहां पर जो मुख्य वन्य प्राणी पाए जाते हैं वो है बाग, चीतर, भॉंक्ते वाला अम्रिक, जनली सुवर जैसे जो दुरलब जीव हैं वो यहां पर पाए जाते हैं जो आखरी जीव मंडल नीचे आपको जिसके बारे में जानना है वो है मन्नार की खाडी का यह लिचल लगवक एक लाग पांच हजार हेक्टेर चेतर में फैला हुआ है और भारत के दक्षिन पूर्वी तडपर स्थित है समुत्री जीव विवित्ता के मामले में यह चेतर विश्व के सबसे धनी चेतरों में से एक है यह आपको याद रखना है कि जो मन्नार की सबसे पहले हमने जाना कि प्राकर्टिक वनस्पति कर प्रणाफ के प्रकार थे कि उष् too शर्णा कर्णेदार परवतियवनबंदय वेलांचिलई और सदांने सबसाथ मैध के मातियम से हमने इसके वितरण तो यहां तक तो वनों के प्रकार उसके बाद हमने यह जाना कि कि जो भारत की आत्र भूमी आठ भावो में बाटी गई है और इन आत्र भूमियों में कौन-कौन सी आत्र भूमी सम्मेलित था यह ने जाना इसके बाद इसका distribution हमने समझा उसके बाद जो आकरी जो वन था उसमें mangrove वन हम किसे कह रहे हैं यह भी हमने समझा उसके बाद इसका distribution हमने जाना मैप पर और सारे वनों का जो वित्रण होता है भारत के मांचित्र पर यह हमने देखा इसके साथ साथ हमने कुछ terms कि वन छेत्र और वन आवरण किसे कहा जाता है यह समझा उसका छेत्रवार वित्रण देखा भारत में और चार राज्यों में इसको किस प्रकार बाटा जाता है वन आवरण के इसके साथ हमने आखिर में जो बात की वो हमने प्रोजेकT टाइगर और प्रोजेक्ट लिफेंट की और सबसे आखिर में यह जाना कि जीव मंडल निचे किसे कहते हैं और यह कितने प्रकार के भारत में है यह हमने समझा अबच्चों मुझे अमीद है कि आपको यह पार्ट अ आया होगा दन लेवाद